नमस्कार आज का ये वीडियो आज का ये सेशन देश के उन वीर नोजवानों के नाम जो सरदों पे बैठे हुए दिन रात हमारी रक्षा कर रहे हैं तब ही हम चैन से सो पाते हैं इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले दो पंतियां उन वीर नोजवानों के नाम किसी ने खूब लिखा है कि देश के शहीदों का जर्रे जर्रे पे खून भिकरा है पर्चमे हिंद तब कहीं जाकर तेरे चहरे का रंग निखरा है मौत की मंडियों में जा जाकर वीरों ने गर्दने दी हैं वतन ने जब भी एक सर मांगा वीरों ने भर भर के जोलियां दी हैं जी हाँ वास्तू के दृष्टी कौन से ऐसा क्या है कि हमारे देश में हमारी माभूमी पर इतनी नेगिटिव फोर्स जो हैं वो आ जाती हैं और हमारे देश के वीर सुपूतों को हमारी रक्षा करने के लिए अपनी जान तक जो है वो कुर्बान करनी पड़ती है पुल्वामा का जो हाथसा हुआ जिसमें वीर जवानों ने अपनी जो शहादत जो है वो दे दी वीर जवान जो है वो शहीद हो गए ऐसा क्या है वास्तू के दृष्टी कौन से वास्तू के दृष्टी कौन से यदि इसको समझने की कोशिश करे तो हमारा देश यानि की भरत वर्ष इसका जो केंदर बिंदू है यानि की दिल्ली में जो बैठी हुई सरकार वो कहा है दिल्ली में दिल्ली यानि की केंदरबिंदू और जब हम बात करते हैं किसी भी भवन की किसी भी देश की किसी भी जगा की तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस जगा की उस देश की उस भवन के भ्रमस्थान की ध्रमस्थान कहा गया शरीर का वो हिस्सा जो की हमारे शरीर को जोड़ता है कैसे जोड़ता है हमारे शरीर के अंदर जो 72,000 से जादा जो नाडियां है उनका एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट उनका एक जो जंक्शन है वो हमारी नाभी मनती है यानि की नाभी के द्वारा हमारे शरीर के विबिन अंग जहांपर वेंस जो हैं वो ब्लड सप्प्लाई के थूँ नूटरियंट्स जो हैं जो मिनरल जो हैं जो विटामिन्स हैं वो हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों तक पोढ़िघती है इसका मतलब जो भरमस्तान है वो एक मेजर भूमी का निभाता है ठीक उसी तरह से हमारे देश के सभी फैसले जो हैं वो राजधानी दिल्ली में लिए जाते हैं तो अभी आप इस चित्र में यदि देखेंगे तो जो दिल्ली है यदि हम उसको भरमस्तान जो अम्रिच सर है जहां से वागा बॉर्डर जो है तो उसका द्वार खुलता है वो किन एनरजी फिल्ड्स के ओपर बन रहा है जिसका नाम है राजक्षमा और नागा राजक्षमा क्या है वास्तो की द्रिष्टि कोन से वो रुद्र का सहायक है और रुद्र क्या है नेगिटिव फोर्सिस का सरगना नागा क्या है उन नेगिटिव फोर्सिस का आजाना तो ये प्रवेश द्वार खुला है राजक्षमा आपकी सीमाओं को आपके घर को बांधन का काम करता है और ये negative forces जो हैं वो राजक्षिमा और नागा की energy field पर प्रवेश्दवार जो अम्रिच सर यानि की जो वागा बॉर्डर के थूँ जो अटारी के थूँ जो वहाँ से आगमन होता है या वहाँ से कुछ सामान जो है वो भेजा जाता है तो वहाँ से दिक्कतें आती हैं वास्तु का दृष्टी कोन से ये बहुत एहम है जब भी कोई प्रवेश्दवार क्योंकि प्रवेश्दवार हमारे शरीर में जैसे पांच इंद्रियों के माध्यम से हमारा जो मुँ है, हमारा जो नाक है, हमारे जो कान है, हमारी जो आँके हैं, हमारी जो तचा है ये हमारे शरीर के प्रवेश्टवार है, ठीक उसी तरह से हमारे देश का प्रवेश्टवार जो आप अभी इस picture में देख रहे हैं ये exactly हमारे देश के अंदर हमारी सरदों के अंदर इतनी negative forces आने का जो major reason है वो ये रुद्रा और नागा की साथ राजक्षमा का मिल जाना उन energy fields के उपर एक प्रवेश द्वार खुल जाना जिसके कारण से ये हो रहा है पर क्या हो कि यदि ये प्रवेश द्वार अगर बंद हो या ये प्रवेश द्वार किसी और symptoms दे वो कैसे हो पाएगा हमारा जो देश है उसको बांदे किसने रखा है एक शहर को दूसरे शहर के साथ किसने जोड़े रखा है वो है भारतीय रेल ये ठीक भारतीय रेल वैसा काम कर रही है जिस तरह से हमारे शरीर के अंदर जो नाडियां है बहत्तर हजार से ज़ादा हमारे अलग-अलग अंगों तक वो खाद्यपरदात जो हम खा रहे हैं उसके विटामिन्स, मिनरल्स हमारे शरीर तक जैसे ले जा रही है वो ही काम हमारी भारतीय रेल करती है और ये भारतीय रेल का मध्यपार्ट जो है जो नाभी जो इसका ब्रह्मस्थान बनता है वो बनता है नागपुर में ये जो आप चित्र में वो trains जो है वो निकलती है तो इसका अर्थिये है कि भारतिय भूमी का जो नाभी है भारतिय भूमी का जो भर्हमस्तान है वो नागपूर यदी हूँ अब मैं ये नहीं कह रहा यहां पे कि हम दिल्ली जो है वो shift कर दें नागपूर में पर क्या ऐसा मुम्किन है कि जो सरकार दिली में बैठी है वो दिली में बैठके जो फैसले ले रही है एक office जो है वो नागपुर में बना दिया जाए और नागपुर से वो orders जो है निकले हैं यदि ऐस ऐसा हो जाता है तो हमारी जो नाभी है वो automatically shift होके नागपुर में आ जाएगी और जब नागपुर में आ जाएगी तो आप इस चित्र में देखेंगे तो जो अमरिटसर का आउडर अमरिटसर की जो वागा बाउडर है जो प्रवेश द्वार राजक्षमा नागा के एनरजी फिल्ड पे खुल रहा था जिससे हमारे देश के अ तो जैसे ही एक छोटा सा आफिस जो की नागपुर में यदी बनाया जाए जिस जो दिल्ली में जो फैसले हो उसका और्डर जो है वो नागपुर से निकलें तो हमारी नाभी जो है वो अपनी जगा पे आएगी जिसके कारण से आप ये देखेंगे अमरित सरका जो बॉर्डर भी है जहां पर प्रवेश द्वार बन रहा है वो शिफ्ट होके अच्छे एनरजी फील्ड पे आ जाएगा तो ये एक प्रयास है ये एक उमीद है कि भारतिय सरकार इस वास्तू के माध्यम से यदी माभूमी के लिए हम कुछ भी कर पाएं तो बहुत खुशी होगी इस वी हमारी भारत भूमी की जो नाभी है यानि कि भ्रह्मस्थान जो है वो अपनी जगा पर आए जिससे हमारा भारत वर्ष कूग प्रगती, खूग उन्नती और खूग खुशालो एक बार फिर से उन शहीद हमारे हिंद के सुपूतों को उन वीर जवानों को प्रिनिटी वास्त परिवार की और से एक बार तहे दिल से बहुत बहुत सलाम